दोस्तों कॉपीराइट के इशू की वजह से यहाँ से मैं म्यूज़िक प्ले नहीं कर रहा, लेकिन आप देख सकते हैं कुछ इस तरह की Instagram की जो है लिरिक्स वीडियो हम एडिट करने का तरीका इस वीडियो में सीखने वाले हैं। इस वीडियो को आपने एंड तक देखना है, वीडियो को आपने बिल्कुल भी स्किप नहीं करना, क्योंकि अगर वीडियो को आप स्किप कर देंगे तो आपको पूरा प्रोसेस समझ में नहीं आएगा। Hello guys, welcome back another video, welcome to TechnicalSukkur. दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कुछ इस तरह की Instagram की लिरिक्स वीडियो यानी कि स्टेटस वीडियो हम बनाएंगे, जिसमें आपको लिरिक्स वीडियो भी देखने को मिल रहा है, जैसा आपने सैंपल वीडियो में देख लिया है। इस तरह की वीडियो एडिट करने का तरीका इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं। तो इस वीडियो को आपने एंड तक देखना है, वीडियो को आपने बिल्कुल भी स्किप नहीं करना। अगर आप वीडियो को स्किप कर देंगे तो आपको इस वीडियो का जो ट्यूटोरियल है आपको समझ में नहीं आएगा और बाद में आप comment करेंगे कि भाई किस तरह से ये वीडियो बनेगी, हमें आपकी बात समझ में नहीं आ रही। काफ़ी सारी मुझे कमेंट्स आती रहती हैं कि भाई किस तरह से आप वीडियो बनाएंगे, कहाँ पर वीडियो बनाएंगे। Instagram पे भी काफ़ी सारे मैसेज आते रहते हैं। तो इस वीडियो को आपने एंड तक देखना है। दोस्तों इस तरह की वीडियो को बनाने के लिए आपको क्या करना होगा, इस वीडियो को लाइक करना होगा और चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब करना होगा। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को आपने लाजमी से प्रेस करना होगा और वीडियो एडिट करने के लिए जो भी मटेरियल यूज़ करूंगा उन सब की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, तो आप वहां से जाके डाउनलोड कर सकते हैं। और दोस्तों मैं आपसे ये भी रिक्वेस्ट करूंगा कि मुझे Instagram पे आपने लाजमी से फॉलो करना है। कोई भी इशू हो, कोई भी मसला हो तो आप Instagram पे राब्ता कर सकते हो, उसकी लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो चलिए शुरू करते हैं।
सो गाइज KineMaster हमने ओपन कर लिया है। ओपन करने के बाद यहाँ से आपने क्रिएट न्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। क्रिएट न्यू पे आप जैसे क्लिक करेंगे तो रेशो पूछेगा, तो आपने यहाँ पे वन बाय वन वाला रेशो, यहाँ पे Instagram वाला रेशो आपने सेलेक्ट करके नेक्स्ट पे क्लिक कर लेना है। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद सिंपली यहाँ पे आपने सबसे पहले तो एक ब्लैक बैकग्राउंड सेलेक्ट करना है। तो यहाँ पे मैं ब्लैक बैकग्राउंड सेलेक्ट कर लेता हूँ। आपकी KineMaster के अंदर बैकग्राउंड ऑलरेडी होते हैं, ठीक है। इसे तकरीबन आप जितना स्टेटस बनाना चाहते हैं उतना ही आपने इसकी टाइमलाइन को बढ़ा देना है। उसके बाद आपने यहाँ पे मैं तकरीबन इसे थर्टीन सेकंड तक कर लेता हूँ। उसके बाद फर्स्ट में आ जाना है। फर्स्ट में आने के बाद सिंपली यहाँ पे लेयर पे क्लिक करना है, मीडिया पे क्लिक करना है और फोटो सेलेक्ट करनी है जो फोटो आप लगाना चाहते हैं, लेकिन उस फोटो का बैकग्राउंड आपने पहले रिमूव कर लेना है। तो आपने पहले बैकग्राउंड रिमूव करना है, उसके बाद यहाँ पे इस फोटो को ऐड कर लेना है। ऐड करने के बाद यहाँ पर इसकी साइज़ को बढ़ा देना है। आप अपने फोटो के हिसाब से बढ़ा सकते हैं, तो मैं यहाँ पर अपने फोटो के हिसाब से यहाँ पे इसकी साइज़ को इंक्रीज़ कर लेता हूँ। उसके बाद आपने यहाँ पे एक ऑप्शन देखने को मिलेगा यहाँ पे चेक का, तो आपने इसे चेक लगा देना है। उसके बाद अगेन आपने इसी फोटो पे क्लिक करके इसके टाइमलाइन को भी बढ़ा देना है जितना आपका स्टेटस है। उसके बाद आपने क्या करना है, फर्स्ट वाले ऑप्शन पे आपने आ जाना है। फर्स्ट में आने के बाद लेयर पे क्लिक करना है, मीडिया पे क्लिक करना है और मीडिया पे क्लिक करने के बाद यहाँ से आपने अपनी गैलरी में चले जाना है। गैलरी में जाने के बाद आपने यहाँ से एक जो है पीएनजी सेलेक्ट करना है, ठीक है। इस पीएनजी की लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगी। यहाँ पर आप ब्लैक स्क्रीन वाला ये जो आ, जो लाइक वाला पीएनजी होता है ये वाला आपने सेलेक्ट करना है। उसके बाद नीचे आ जाना है, यहाँ पर आपको ब्लेंडिंग पे क्लिक करना है।
ब्लेंडिंग पे क्लिक करके आपने इस पीएनजी का जो ब्लैक बैकग्राउंड है सिलेक्ट स्क्रीन करके यहाँ से रिमूव कर लेना। ये देखिए यहाँ पे इस तरीके से। उसके बाद आपने क्या करना है, स्क्रीन करके ओके कर लेना है। तो मैं यहाँ पे ओके कर लेता हूँ। उसके बाद यहाँ पे इसके टाइमलाइन को भी सेट कर लेना है, जितना स्टेटस है उतना ही आपने इसके टाइमलाइन को भी बढ़ा देना है। उसके बाद फर्स्ट में आ जाना है। फर्स्ट में आने के बाद यहाँ से आपने क्या करना है, लेयर पे क्लिक करना है और मीडिया पे क्लिक करना है। तो अगेन आपने लेयर और मीडिया पे क्लिक करके अपनी गैलरी में चले जाना है, एक वीडियो सेलेक्ट करना है, ब्लैक स्क्रीन वीडियो जो Instagram की लिरिक्स, सॉरी Instagram की जो चैटिंग वाली या comment सेक्शन वाली जो ब्लैक स्क्रीन वीडियो है वो आपने सेलेक्ट करनी है। इसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगी। तो इस वीडियो को आपने सेलेक्ट करना है। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे सबसे पहले तो इसे फुल स्क्रीन में करना है। उसके लिए यहाँ पे आपने क्या करना है, ये सेंटर वाला ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा या स्प्लिट वाला, इस पर आपने क्लिक करके यहाँ पे फिट टू फुल स्क्रीन पे क्लिक करके इस वीडियो को फुल स्क्रीन में कर लेना है और बैक करना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं इसकी जो comment सेक्शन है इसे आपने थोड़ा सा ऊपर करना है, ठीक है, यहाँ पे इस तरीके से। उसके बाद बैक करना है। तो यहाँ पे मैं इसे बैक करता हूँ। बैक करने के बाद नीचे आ जाना है। नीचे आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा ब्लेंडिंग का, तो आपने ब्लेंडिंग पे क्लिक कर लेना है। ब्लेंडिंग पे अगेन आपने ब्लेंडिंग पे क्लिक करके नीचे आ जाना है। यहाँ पर आपको स्क्रीन का ऑप्शन देखने को मिलेगा, तो आपने स्क्रीन पे क्लिक करके इसका ब्लैक पार्ट खत्म कर लेना है। उसके बाद इसे ओके कर लेना है। ओके करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से हमारे ये जो इमोजीज वगैरह आपको यहाँ पे देखने को मिल रहे हैं। तो इस हिसाब से आपने इस वाले पीएनजी को यहाँ पे ऐड कर लेना है। जहाँ पर हमारे ये हार्ट वाले जो यहाँ पर आपको लिरिक्स यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं, ये जहाँ पे ख़त्म हो रहे हैं, उस जगह पर आपने अपने इस हार्ट वाले जो यानी कि शाइनिंग वाला पीएनजी से आपने वहाँ पे ऐड कर लेना। उसके बाद लेयर पे क्लिक करना है, मीडिया पे क्लिक करना है। मीडिया पे क्लिक करके आपने गैलरी में चले जाना है। गैलरी में जाकर ये वाला जो इफेक्ट पीएनजी आपने सेलेक्ट करना है, इसकी लिंक भी डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगी। इसको यहाँ पर इस जो पीएनजी है इसके ऊपर रख के और यहाँ पर आपने इसकी बैक साइड पे लगाना है। उसके लिए यहाँ पर ऐड करना है। यहाँ पे मैं इसे ऐड कर लेता हूँ। ऐड करने के बाद थ्री डॉट पे आपने क्लिक करना है। थ्री डॉट पे क्लिक करके सेंड टू बैक का ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा। सेंड टू बैक पे क्लिक करके इसे आपने उस फोटो के पीछे लगा देना है। उसके बाद आपने क्या करना है, उसके बाद यहाँ पर आपने ओवरले एनिमेशन पे क्लिक करना है। ओवरऑल एनिमेशन पे क्लिक करके यहाँ पे आपको प्लस का जो एनिमेशन ये वाला एनिमेशन आपने लगा के ओके करना है और यहाँ पर इसकी टाइमलाइन को भी सेट कर लेना है। जितना स्टेटस है उतना ही आपने इसकी टाइमलाइन को बढ़ा देना है। उसके बाद आपने अगेन लेयर वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और मीडिया पे क्लिक करना है। अब दोबारा से आपने वही पीएनजी जो इफेक्ट पीएनजी आपने दोबारा से वही पीएनजी सिलेक्ट करना है, क्योंकि हमने एक साइड पे इसे लगाना होगा। तो यहाँ पर मैं इसे दोबारा से सिलेक्ट कर लेता हूँ, ठीक है। उसके बाद आपने क्या करना है, उसके बाद सिंपली यहाँ पे मैं इसे ऐड किया। ऐड करने के बाद इस साइड पे मैं इसे लगा लेता हूँ। तो इसी तरीके से आपने लगा के यहाँ पे थ्री डॉट पे क्लिक करना है। थ्री डॉट पे क्लिक करके यहाँ पर आपको सेंड टू बैक का ऑप्शन देखने को मिलेगा, इस पर आपने क्लिक कर लेना है। उसके बाद आपने इसे इसके जो टाइमलाइन है, सॉरी यहाँ पर ओवरऑल एनिमेशन पे क्लिक करके इसे आपने ये दोबारा से वही वाला जो प्लस वाला जो यहाँ पर आपको एनिमेशन है ये लगा देना है। उसके बाद इसकी टाइमलाइन को सेट कर लेना है, जितना स्टेटस है उतना इसकी टाइमलाइन को भी बढ़ा देना है। उसके बाद आपने क्या करना है, उसके बाद यहाँ पर आपने यहाँ पर फर्स्ट में आ जाना है। फर्स्ट में आने के बाद यहाँ पे लेयर पे क्लिक करना है।
तो मैं यहाँ पे लेयर पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पे मीडिया पे क्लिक करता हूँ। मीडिया पे क्लिक करके यहाँ पे सॉरी यहाँ पे टेक्स्ट पे आपने क्लिक करना है। टेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद आपने यहाँ पे अपना जो यूज़र नेम है आपके Instagram का, आपने वो वाला यहाँ पे लिख लेना है। तो यहाँ पर मैं अपना नाम लिख लेता हूँ क्योंकि मेरा जो नाम है वो इरफान है और Instagram पे भी मेरा यूज़र नेम इरफान अली एल है। तो यहाँ पे थोड़ी सी आपने स्पेस देनी है ताकि जो फुल स्क्रीन में आ जाए, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हैं एक जो है यहाँ पे वर्ड लिखने के बाद यहाँ पर मैं इसे थोड़ा सा स्पेस देकर और आगे का जो वर्ड है वो लिख लेता हूँ। इस तरीके से आपने भी लिख लेना है। और उसके बाद यहाँ पर इस अपने फ़ॉन्ट को साइज़ में इंक्रीज़ करके और ऊपर आपने सेट कर लेना है। तो यहाँ पर मैं इसके फ़ॉन्ट चेंज कर लेता हूँ डबल ए वाले ऑप्शन पे क्लिक करके। यहाँ पर आपको काफ़ी सारे फ़ॉन्ट्स देखने को मिलेंगे, तो आपने अपनी मर्ज़ी का कोई भी एक फ़ॉन्ट लगा लेना है। तो मैं यहाँ पे थर्ड नंबर जो फ़ॉन्ट आपको देखने को मिल रहा है ये वाला फ़ॉन्ट लगा के इसे ओके करता हूँ और यहाँ पर इसकी साइज़ को थोड़ा सा कम कर लेता हूँ, कुछ ज़्यादा हो गया, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर ऊपर यहाँ पर मैं इसे सेट कर लेता हूँ, ये देखिए यहाँ पे कुछ इस तरीके से। ओके गाइज, तो आपने अपना नाम लिख के यहाँ पे अपना यूज़र नेम यहाँ पे कुछ भी लिख सकते हैं और उसके बाद यहाँ पे सेट करके और यहाँ पर थ्री डॉट पे क्लिक करके इसे भी आपने सेंड टू बैक कर लेना है, ठीक है। सेंड टू बैक करके आपने यहाँ पर इसकी जो टाइमलाइन है इसे भी सेट कर लेना है। यहाँ पर मैं इसकी लेयर पे क्लिक करके इसकी टाइमलाइन को भी सेट कर लेता हूँ। सेट करने के बाद यहाँ पे फर्स्ट में आ जाना है। फर्स्ट में आने के बाद यहाँ पर मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ। इस तरीके से आपने फर्स्ट में आना है, उसके बाद लेयर पे क्लिक करना है, मीडिया पे क्लिक करना है और मीडिया पे क्लिक करने के बाद यहाँ से आपने लिरिक्स वीडियो सेलेक्ट करना है। जो Instagram की लिरिक्स वीडियो है इसे आपने यहाँ पे ऐड कर लेना है, ठीक है। मैं यहाँ पर इसे ऐड कर लेता हूँ। ऐड करने के बाद थोड़ा सा मैं आपको दिखा देता हूँ कुछ इस तरीके से ये जो आपको यानी कि चैट सेक्शन आपको देखने को मिलेगा। इस तरीके से आपने यहाँ पे इस साइड पे आपको यहाँ पे जगह मिलेगी, तो आपने इस साइड पे इसे लगा लेना है, ठीक है, यहाँ पर, क्योंकि comment सेक्शन के ऊपर हम यहाँ पे चैट सेक्शन लगाएंगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे नीचे आ जाना है। नीचे आने के बाद यहाँ पे ब्लेंडिंग का ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा, तो आपने ब्लेंडिंग पे क्लिक करके इसका जो ब्लैक पार्ट है वो भी खत्म करना है। तो यहाँ पे मैं स्क्रीन पे क्लिक करके इसका ब्लैक पार्ट खत्म कर लेता हूँ। उसके बाद यहाँ पर मैं इसे ओके कर लेता हूँ। ओके करने के बाद यहाँ पर थोड़ा सा आप देख सकते हैं फुल स्क्रीन में करके दिखा देता हूँ कुछ इस तरीके से ये आपको जो लिरिक्स है आपको यहाँ पे इस तरीके से देखने को मिलेंगे। उसके बाद आपने क्या करना है, उसके बाद यहाँ पर आपने फर्स्ट में आ जाना है। फर्स्ट में आने के बाद आपने लेयर पे क्लिक करना है और मीडिया पे क्लिक करना है। मीडिया पे क्लिक करने के बाद सिंपली अब आपने क्या करना है, यहाँ से एक black screen template video select करनी है। आ, इस वीडियो की भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। इस वीडियो को आपने सेलेक्ट करना है और सिलेक्ट करने के बाद पहले तो इसे आपने फुल स्क्रीन में कर लेना है। फुल स्क्रीन में करने के बाद सिंपली यहाँ पर आपने इसका यहाँ पर अब नीचे आ जाना है, यहाँ से ब्लैक पार्ट जो है इसका हम ख़त्म करेंगे। उसके लिए आपने अगेन ब्लेंडिंग वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। ब्लेंडिंग पे क्लिक करके आपको स्क्रीन का ऑप्शन देखने को मिलेगा, तो आपने स्क्रीन पे क्लिक करके इसे भी आपने स्क्रीन कर लेना है, ठीक है। उसके बाद आपने क्या करना है, उसके बाद यहाँ पे ओके कर लेना है। ओके करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से ये वीडियो देखने को मिल रही है। अब आपने क्या करना है, अगेन अपने लेयर वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और मीडिया पे क्लिक करना है। आ, मीडिया पे क्लिक करने के बाद अब आपने यहाँ पर बॉर्डर पीएनजी सिलेक्ट करना है, ठीक है।
इस बॉर्डर पीएनजी की भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, तो आपने इस बॉर्डर पीएनजी को सिलेक्ट कर लेना है। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आपने इसे फुल स्क्रीन में करना है, उसके लिए स्प्लिट वाले ऑप्शन पे आपने क्लिक करना है और यहाँ पे फिट टू फुल स्क्रीन पे क्लिक करके इसे फुल स्क्रीन में कर लेना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे इसकी टाइमलाइन को भी सेट कर लेना है, तो मैं इसकी टाइमलाइन को यहाँ पर सेट कर लेता हूँ। सेट करने के बाद ये देखिए हमारी वीडियो जो है बन चुकी है। अब देखें मैं आपको प्ले करके दिखा देता हूँ, कुछ इस तरीके से ये आपको वीडियो देखने को मिलेगी, ठीक है। सो गाइज इस तरीके से आप वीडियो बना सकते हैं, Instagram पे लगा के आप अपनी वीडियो भी वायरल कर सकते हैं। और जहां पर आप देख सकते हैं प्रोफेशनल वीडियो है, हम KineMaster में बना चुके हैं। उसके बाद वीडियो को सेव करना, एरो पे क्लिक करके यहाँ पे सेव पे क्लिक करके वीडियो को आपने सेव कर लेना है। सो गाइज वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक कर दें और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दें। मैं मिलूंगा आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।